मारवाड़ का इलाका Gujarat से सटा हुआ नाम है सांचौर। हम लगातार बात कर रहे हैं पिछले कुछ दिनों से devji patel के टिकट को लेकर। वहां पर जो विरोध उपजा है, छह लोगों ने इस्तीफे दिए हैं। इसके बाद बड़ा सवाल यह है कि जीवाराम चौधरी जो आगे आए हैं और दानाराम ने उन्हें समर्थन देने की बात कही है, तो इसमें तीन चार समीकरण बनते हैं। क्या BJP devji patel का टिकट जो है वो काट करके दानाराम को मैदान में उतार सकती है, या जीवाराम चौधरी को टिकट मिल सकता है, या ये निर्दलीय लड़ेंगे या किसी पार्टी के साथ लड़ेंगे? इन बिंदुओं पे हमने कुछ लोगों से बात की तो कई सारे पहलू निकल के आए हैं, आज उन्हीं पे चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं हूं प्रदीप, आप देख रहे हैं thinq 360। Sanchore जो सीट है मूलतः जो सटी हुई है Gujarat से, इसके नज़दीकी सीटें जो है वो बाड़मेर की Gudamalani है, Jalore जिले की Bhinmal, raniwara है और बाकी का हिस्सा Gujarat से सटता है। अलग अलग तरीके के कुछ कल्चर्स का प्रभाव इस सीट पे सीधा तरह से देखने में आता है। विश्नोई समाज का इस पे लगातार प्रभुत्व रहा। रघुनाथ विश्नोई यहाँ से विधायक रहे, हीरालाल विश्नोई विधायक रहे और कांग्रेस के मूड वाली सीट रही है पुराने समय में। अब जब हीरालाल विश्नोई की एंट्री हुई उन्नीस सौ तिरानवे में यहाँ पे, और उन्नीस सौ तिरानवे में वो विधायक बने, उसके बाद में हीरालाल विश्नोई उन्नीस सौ अंठानवे में भी जीते और 2003 में एंट्री होती है जीवाराम चौधरी की। ये वही जीवाराम हैं जिनके नेतृत्व में BJP के पूर्व प्रत्याशी danaram choudhary उनको समर्थन देने की बात कह चुके हैं। बागी या बगावत के लिए जो सुर बुलंद हुए हैं उसमें बात हो चुकी है। अब ये जो सीट है सांचौर, यहाँ पर विश्नोई समाज समाज के जो Sukhram Vishnoi है वो बीते 10 साल से लगातार विधायक हैं। यहाँ पे दूसरी बार लगातार जीते, 2008 में वो हारे थे। सवाल ये है कि दानाराम जिनको पिछली बार हराने में सबसे बड़ी भूमिका जीवाराम की रही, वो जीवाराम के साथ क्यों आए? एक कहावत है, जब डिजास्टर आता है, आपदा आता है, तो सभी श्रेणी के जो जंगल में जानवर होते हैं वो एक ही डाल पे बैठते हैं, चाहे वो शाकाहारी हो, मांसाहारी हो, जान बचाने की तो पॉलिटिकल करियर बचाने की जुगत है। जीवाराम चौधरी जो है वो 30 साल से लगातार Jalore की राजनीति में सक्रिय हैं, खास करके सांचौर की जिला परिषद में भी मेंबर रहे हैं वो, और उसके अलावा वो 30 साल से कंटिन्यू चुनाव लड़ रहे हैं और 6 के आसपास वो चुनाव लड़ चुके हैं। ऐसे में दानाराम ने यह कहते हुए जीवाराम को सपोर्ट किया है कि इनको लंबा अनुभव है, बड़े भाई हैं, और देखना यह है कि क्या इन दोनों में से किसी एक को BJP ये कहेगी कि हम आपको, चूंकि devji patel को विधायक के लिए हमने चुना है और आप में से किसी एक को हम सांसद का प्रत्याशी बना सकते हैं और आप जो है वो उसके लिए तैयारी कीजिए, तो क्या इस पे बात हो सकती है? कई लोगों का यह भी मानना है कि इन दोनों में से किसी को, या खास करके दानाराम को, जो BJP की लाइन उन्होंने अभी तक छोड़ी नहीं है, वो 5-6 साल से सांचौर की राजनीति में है। जीवाराम चौधरी जो है वो सबसे पहला चुनाव निर्दलीय लड़ते हैं, फिर उसके बाद में उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा दो हज़ार उन्नीस सौ अंठानवे वाला। 2003 में वो BJP से लड़े, जीते, फिर 2008 के अंदर वो बागी हुए, फिर जीते, फिर 2013 में BJP ने टिकट दिया तो हार गए, 2018 में बागी होके BJP को हराते हैं, तीसरे नंबर पे रहे। तो यहाँ कई तरह के समीकरण बनते हैं। पिछले चुनाव में जो चौथे नंबर पे प्रत्याशी रहा था बसपा का, 10 प्रतिशत के आसपास वोट ले गए। चुनाव जो कि आधा परसेंट में सरकार बदल गई rajasthan में, ऐसे में 10 प्रतिशत वोट एक इंडिविजुअल कैपेसिटी वाले व्यक्ति के सांचौर जैसे इलाके में आ जाना एक बड़ा धरातल खड़ा करता है वोटों के बीच में कि दलित समाज क्या सोचता है, जिसके वोटों की संख्या उस विधानसभा क्षेत्र में पचास हजार से अधिक है। तो क्या ये जो टीम है दानाराम और जीवाराम बसपा की ओर जा सकते हैं या बसपा इन दोनों कद्दावर नेताओं का दरवाजा खटखटा रही है अपने दलित वोट बैंक के साथ में कि आप हमारे साथ आइए, आप कमल नहीं हाथ नहीं हाथी चुनिए और सांचौर में आप एक ऐसा गणित बिठाइए कि हम लोग मिलके वहां से सीट निकाल सकें। अगर ऐसा होता है तो मारवाड़ में हाथी की एंट्री हो जाएगी। जी हाँ, मारवाड़ इलाके में Jalore जिले में ही पिछली बार जो बसपा का प्रत्याशी Bhinmal में भी वोट चुनाव फाइट की थी, लेकिन समरजीत सिंह के हारने की बड़ी वजह बसपा रहा। सांचौर में एक बड़ा वोट उसने लिया बसपा के प्रत्याशी ने, और पंकज मीणा जो आहोर में खड़े थे बसपा के टिकट पे, उन्होंने 22 फीसदी के आसपास वोट लिए और कांग्रेस की हार का कारण बने। ऐसे में एक बड़ा अलग तरीके का माहौल Jalore में खड़ा हो रहा है और दलित समुदाय जो है उसमें एक अलग तरह की पॉलिटिकल अवेयरनेस आ रही है। क्योंकि मैं पहले बता चुका कि Jalore लोकसभा क्षेत्र है, वहां पे दलित और आदिवासी वोट बैंक जो है बाकी सभी लोकसभा क्षेत्रों में सर्वाधिक प्रतिशत वाला है और 2009 से पहले तक यह लोकसभा जो है वो दलितों के लिए आरक्षित रही थी। यहाँ से बूटा सिंह लगातार जीते, कैलाश मेघवाल 1989 में जीते, स्थानीय की डिमांड हुई तो उन्नीस सौ इक्यानवे में जोगेश्वर गर्ग जो कि अभी BJP के सचेतक हैं rajasthan की विधानसभा में, Jalore से विधायक हैं, उन्हें चुनाव लड़वाया गया। युवा थे जोगेश्वर गर्ग, अस्पताल चौराहे पे प्रधानमंत्री रहे बाद में, अटल बिहारी वाजपेयी की सभा भी हुई जोगेश्वर गर्ग के समर्थन में, लेकिन वो चुनाव नहीं जीत पाए और बूटा सिंह का जलवा वहां कायम रहा। 2004 में बूटा सिंह चुनाव हारते हैं, सुशीला बंगारू वहां से जीतती हैं। 2009 में जब पहली बार devji patel को टिकट दिया गया, BJP के पास प्रत्याशियों का एक बड़ा ड्रॉट यानी कि सूखा था, सभी लोग स्थानीय राजनीति को प्राथमिकता दे रहे थे और Jalore जिले में तीन सीटों पर कल भी प्रत्याशी जीते थे। आहोर से भगराज चौधरी जीते थे, Bhinmal से पूराराम चौधरी जीते थे BJP के सिंबल पे, और निर्दलीय जीवाराम जीते थे सांचौर से। ऐसे में एक विधानसभा की आठ सीटें जिसमें से दो दलितों के लिए रिजर्व है और एक एसटी के लिए रिजर्व है और बची हुई पाँच अनारक्षित सीटों में से तीन सीटें एक ही समाज का प्रत्याशी ले गया। ऐसे में दोनों ही पार्टियों ने कल्बी समाज के प्रत्याशी मैदान में उतारे और बूटा सिंह सीट अनारक्षित थी, उसके बावजूद लौटे Jalore और उन्होंने टफ चुनाव फाइट दी यहाँ पे और बूटा सिंह कांग्रेस के प्रत्याशी की जमानत जब्त होने का आधार बने, वो तीसरे नंबर पे रही। तो यह Jalore का एक पुरानी हिस्ट्री रही है कि यहाँ किस मूड, किस स्विंग और किस नेचर का मतदाता है। तो तीसरी पार्टी पे बूटा सिंह भी उस वक्त नहीं गए, वो निर्दलीय ही लड़े। तो तीसरी पार्टी में जाने का, कद्दावर नेताओं के बसपा जैसी पार्टी में जाने का इतिहास तो नहीं रहा है, लेकिन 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 अगर बसपा से ये लोग लड़ते हैं तो बसपा का अपना एक वोट बैंक है, अपना एक सिंबल है नेशनल स्टेटस का, जिसके प्रत्याशियों का नाम सबसे ऊपर आता है, जिससे चुनाव खर्च में पार्टी के जो स्टार प्रचारक हैं उनके खर्च में खुद का निजी पैसा दिखाने की जरूरत नहीं होती। वो पार्टी फंड से उन्हें बैनर, झंडियां, बिल्ले, प्रचार सामग्री मिल जाती है। सरकारी जो दस्तावेज हैं, चाहे वो चुनाव सूचियां हो और अन्य, हर बूथ पे एक एजेंट बिठाने की छूट मिलती है, आपकी काउंटिंग टेबल पे भी एक एजेंट बिठाने की आपको छूट मिलती है। इतनी सारी छूट नेशनल पार्टी के प्रत्याशी को मिलती है। और अब जो देश में छह नेशनल पार्टियां हैं उसमें से एक बसपा ही ऐसी है जो इतर है, बाकी दूसरी BJP अकेली है एनडीए में नेशनल पार्टियां, और बाकी जो चार पार्टियां हैं जिसमें कम्युनिस्ट पार्टी हैं, जिसमें कांग्रेस हैं, जिसके अंदर आम आदमी पार्टी, कुल मिला के चार पार्टियां एक तरफ हैं और ये दो पार्टियां अलग-अलग हैं। तो क्या जीवाराम चौधरी एंड कंपनी जो है, जो दानाराम के साथ मिलके एक नई एलएलपी यानी कि लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप बनी है, यह फोकस करेगी बसपा पे? बड़ा सवाल है, क्योंकि बसपा के पास वोट बैंक है, एक नॉन वेल नॉन सिंबल है, तो क्या जा सकती है? इस पे बात लोग कर रहे हैं, बसपा के लोग भी, बसपा की ओर से भी अभी तक प्रत्याशी वहां डिक्लेयर नहीं किया गया है। ऐसे में अगर यह होता है तो BJP को मुश्किलात आएंगी और बसपा वहां से सीट निकाल सकती है आज की परिस्थिति में, ऐसा वहां के राजनीतिक गणित जानने वाले लोग कहते हैं। दूसरा ऑप्शन, अगर जीवाराम चौधरी बसपा के साथ नहीं जाके किसी अन्य पार्टी के विकल्प पे जाते हैं तो वो नाम भी हवा में है सांचौर के, उसका नाम है राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी आरएलपी। जी हां, 2008 में हनुमान बेनीवाल BJP के टिकट पे विधायक थे, जीवाराम चौधरी निर्दलीय विधायक थे। विधानसभा में दोनों की जो दोनों का जो आपसी तालमेल था वो गौर करने लायक हैं। हनुमान बेनीवाल उस दौर में कई बार सस्पेंड हुए विधानसभा से, बाद में BJP से निकाले भी गए। वसुंधरा राजे का उन्होंने विरोध किया और विरोध वो सभी का करते हैं, अशोक गहलोत का भी उन्होंने विरोध किया है, वसुंधरा राजे का भी हनुमान बेनीवाल ने विरोध किया है। और निश्चित तौर पे एक डेमोक्रेसी का जो आधार है प्रतिपक्ष वाला, उसमें अपने आप को खड़ा करने की कोशिश बेनीवाल ने हमेशा की है। तो <clears throat> क्या बेनीवाल जीवाराम के संपर्क में हैं या बेनीवाल की पार्टी से यह लोग जाएंगे, इस पर एक बड़ा सवाल उपजता है, क्योंकि BJP के एनडीए वाले घटक दल से अलग होके आरएलपी ने अपना एक अलग वजूद बनाने की कोशिश की है। हालांकि BJP के लोगों का यह कहना है कि उनको राज्य स्तर की पार्टी का दर्जा जो है वो मिला, वो BJP के कारण मिला, BJP से गठबंधन के कारण मिला। ये अलग तरीके की गणित है कि आप सांसद बने, लेकिन हनुमान बेनीवाल भी ये कहते रहे हैं कि मेरी वजह से BJP rajasthan में आठ सीटें जीती हैं मेरे साथ गठबंधन के कारण, अन्यथा BJP वो सीटें नहीं जीत सकती थी। ये उनका दावा है। तो दोनों ही पार्टियों का अपना अपना दावा है, अपने अपने विचार हैं, अपने अपने परसेप्शन है। इसी बीच सांचौर में अगर हनुमान बेनीवाल जाते हैं तो थोड़ा उन्हें टफ पड़ेगा, क्योंकि एक तो आरएलपी का नेशनल पार्टी जितना स्टेटस वो नहीं है, लेकिन उनका जो चुनाव चिन्ह है बोतल, वो जरूर नॉन है, लोग जानते हैं और उसमें जा सकते हैं। लेकिन वहाँ सांचौर का मैं आपको बता दूं, सांचौर या क्या Jalore जिले में ही चुनाव जो है, अभी तक मेरा जो इस वीडियो में जो हम बात कर रहे हैं शुरू से, उसमें सिंबल जो है वो सेकेंडरी है, फर्स्ट है कास्ट। जातियां क्या हनुमान बेनीवाल की हार्डकोर छवि वाली आरएलपी के साथ जुड़ेगी अगर दलित वर्ग वहां जुड़ जाता है? क्योंकि हनुमान बेनीवाल की पार्टी का अगर अपन 2018 की हिस्ट्री टटोलें तो 59 सीट्स पे इनका चुनाव था पिछली बार, और ज़्यादातर किसी भी बड़े प्रत्याशी के सामने इन्होंने प्रत्याशी नहीं, बड़े प्रत्याशी इन द सेंस तत्कालीन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को गरियाते हमेशा रहते हैं जो इनके सुप्रीमो हैं हनुमान बेनीवाल, लेकिन वसुंधरा राजे के खिलाफ प्रत्याशी नहीं थे। इसके अलावा अशोक गहलोत के खिलाफ भी नहीं थे, सचिन पायलट के खिलाफ भी नहीं थे, डोटासरा के खिलाफ भी नहीं थे, बीडी कल्ला के खिलाफ भी नहीं थे, गजेंद्र सिंह खींवसर के खिलाफ नहीं थे, पुष्पेंद्र सिंह राणावत के खिलाफ नहीं थे, अरुण चतुर्वेदी के खिलाफ नहीं थे, मदन दिलावर के खिलाफ नहीं थे। ये जो लोग हैं ये कद्दावर नेता रहे हैं BJP के, तो तत्, जो टॉप राजेंद्र राठौड़ के खिलाफ नहीं थे, तो टॉप लीडरशिप दोनों ही पार्टियों की छोड़ते हुए आरएलपी ने एक सेफ चुनाव लड़ा था और उस सेफ चुनाव की वजह से आरएलपी के तीन विधायक हैं और कई जगह उन्होंने टक्कर दी, जैसे बायतू में उन्होंने चुनाव को BJP के लिए दूर की कौड़ी बना दिया, कांग्रेस के लिए मुश्किल बना दिया। उसके अलावा चौहटन में बहुत ज़बरदस्त टक्कर दी। उसके अलावा लूणी और अन्य जो सीटें हैं उन पे भी आरएलपी का एक ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है। उसमें हनुमान बेनीवाल की पॉलिटिकल समझ और पॉलिटिकल मैनेजमेंट, उसकी तारीफ करनी बनती है कि उन्होंने एक पार्टी खड़ी की और उसे कुछ ही समय पे राज्य स्तर के दर्जे पे लिया है। इस बार हनुमान बेनीवाल क्या वही रुख अपनाएंगे या कुछ अलग करेंगे, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि उनकी फैन फॉलोइंग सभी जगह हो चुकी है। हनुमान बेनीवाल जिस इलाके की हम बात कर रहे हैं, सांचौर raniwara, वहां मीटिंग भी कर चुके हैं, अच्छी खासी भीड़ भी जुटाई, तो यह भी हो सकता है कि जीवाराम एंड कंपनी वही लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप जा सकती है हनुमान बेनीवाल की ओर। अगर वो जाती है तो थोड़ी मुश्किलात पेश आएगी, क्योंकि दलित वर्ग बसपा के साथ तो मूव हो सकता है, लेकिन अगर दलित वर्ग को आरएलपी में जाना है तो क्योंकि अभी जो स्कीम्स आई है अशोक गहलोत सरकार की, उसको लेके भी कई लोग ये कह रहे हैं कि इससे कांग्रेस का मूल वोट बैंक कांग्रेस में ही बना रहेगा। लेकिन उस इलाके में जिस तरीके से गैंगवार और अन्य चीजें डेवलप हुई है, सांचौर बदनाम हो गया पेपर लीक के लिए, हरियाणा से गैंगस्टर्स के आने के लिए, हत्याओं के लिए और मादक पदार्थों की तस्करी के चक्कर में, तो लोग अब बदलाव चाहते हैं। वो अगर दोनों ही जो BJP कांग्रेस दोनों ही को छोड़ते हैं तो वह अभी एक इक्वेशन बन रहा है तीसरे उसका निकलने का, तो यह एक आधार बनता है कि आरएलपी अगर वहां देती है सीट निकलने की संभावनाएं उनकी भी बनती है, लेकिन बसपा के मुकाबले ये थोड़ी कम पड़ती है। एक तो राष्ट्रीय के बजाय राज्य स्तर की पार्टी होने का स्तर, ऐसे में आपका नाम राष्ट्रीय स्तर की पार्टियां यानी कि BJP, कांग्रेस, कम्युनिस्ट, इनके नीचे आएगा। और एक जो है आपका थोड़ा सा जो नॉन सिंबल है, एक कास्ट इफेक्ट जो होता है सीधा सा, क्योंकि वहाँ कड़बी समाज है, जाट समाज की संख्या बहुत कम है, ऐसे में जो धुर वोट बैंक है आरएलपी का, क्या वो इधर मूव होगा? एससी की सीट पे जरूर जाट वोटों के सपोर्ट के कारण और एससी समाज की दोनों ही पार्टियों से नाराजगी की वजह से हनुमान बेनीवाल बहुत बेहतरीन परफॉर्म करते रहे हैं, उनके दो विधायक एससी समाज से ही आते हैं। लेकिन बसपा का भी अगर अपनी हिस्ट्री देखें तो rajasthan में 1990 से बसपा चुनाव लड़ रही है और आज तक एक भी दलित समाज का व्यक्ति बसपा के टिकट पे विधायक नहीं बना। ऐसे में बसपा जो है वो या तो एसटी या जो अनारक्षित अनरिजर्व्ड कास्ट हैं लेजिस्लेशन में, उन कास्ट को अपने वोट बैंक के सहारे विधानसभा भेजती रही। उदाहरण बहुत सारे हैं, राजेंद्र गुढ़ा दो बार चले गए, गिरिराज मलिंगा पहली बार गए। एसटी में देखें तो मुरारी लाल मीणा, रमेश मीणा, ये सारे लोग जो है वो इन टिकट मुस्लिम भी जीते हैं, पिछली बार आपने देखा होगा वाजिब अली जीते हैं। तो यह एक बसपा का अपने तरीके का जोनर है, ये हिस्ट्री है। और अब सांचौर का जो रण है खास करके उस इलाके में कौन सी पार्टी से ये लोग चुनाव लड़ेंगे, ये लोग बैठ जाएंगे, ये बसपा में जाएंगे या आरएलपी में जाएंगे, देखने वाली बात होगी। लेकिन चुनाव बड़ा रोचक बना हुआ है। Gujarat यानी कि प्रधानमंत्री मोदी के गृह राज्य की से सटे हुए इलाके में देखना है कि ये चुनाव कितना रोचक आगे और कायम रहता है या कुछ समीकरण अलग निकल के आते हैं। इन मुद्दों पे लगातार हम बने रहेंगे। आपसे अपील है कि आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें।